नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, महाराष्ट्र के डेप्यूटी CM देवेंद्र फडणवीस ने जमकर उद्धव ठाकरे पर निशाना साधा है। आपको बता दें कि एक कार्यक्रम के दौरान देवेंद्र फडणवीस ने लोगों को संबोधित किया और इस दौरान लगातार वो उद्धव ठाकरे के खिलाफ हमलावर रहे। इस दौरान उन्होंने कहा कि शिवसेना ने BJP और हमें 2019 में ही धोखा दिया था, जब वो BJP के साथ चुनाव लड़ रहे थे विधानसभा का, और इसके साथ ही वो BJP के प्रत्याशी और BJP के उम्मीदवारों की नहीं बल्कि एनसीपी के उम्मीदवारों के प्रति अपनी जो घोषणाएं हैं वो कर रहे थे, उनके समर्थन में प्रचार कर रहे थे। और इसी के साथ ही जब रिजल्ट आया तो उन्होंने सीधे तौर पर एनसीपी के साथ मिलकर गठबंधन की सरकार चलाई और BJP को धोखा दे दिया। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि इस वक्त हम सच्चे शिवसेना के साथ मौजूद हैं, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने कहा कि उद्धव ठाकरे बाला साहब ठाकरे के विचारधाराओं के विपरीत चलते हैं और इस वक्त हमारे पास जो 40 विधायक हैं शिंदे गुट के, वो ही असली शिवसेना है, ऐसा देवेंद्र फडणवीस ने कहा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि उद्धव ठाकरे के पास बचे खुचे जो विधायक है उनसे अब वो आने वाले इलेक्शन में खड़े भी नहीं हो पाएंगे और अगर वो सामने आते हैं, जनता के सामने आते हैं और फिर से विधानसभा चुनाव लड़ते हैं तो उनकी जो हकीकत है वो भी लोगों के सामने आएगी कि कैसे उन्होंने 2019 में BJP के साथ चुनाव लड़ा था और उन्हें जीत हासिल हुई थी। ये जीत उनकी नहीं बल्कि BJP गठबंधन की वजह से ये जीत हासिल हुई थी। आपको बता दें, महाराष्ट्र के डेप्यूटी CM देवेंद्र फडणवीस ने शिवसेना पार्टी अध्यक्ष उद्धव ठाकरे पर गंभीर आरोप लगाते हुए हमलावर रहे और उन्होंने कहा कि चुनाव के पहले ही उन्होंने शिवसेना का राष्ट्रवादी Congress पार्टी के साथ गठजोड़ करना तय कर दिया था। चुनाव परिणाम के बाद तक वे सिर्फ नंबर गेम का इंतजार कर रहे थे। पनवेल में प्रदेश भाजपा प्रदेश कार्य समिति की बैठक के समापन भाषण देते हुए देवेंद्र फडणवीस ने शिवसेना पार्टी अध्यक्ष उद्धव ठाकरे पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि शिवसेना और एनसीपी के बीच गठजोड़ का फैसला पहले ही कर लिया गया था। इसकी वजह से चुनाव परिणाम आने के बाद शिवसेना पार्टी अध्यक्ष उद्धव ठाकरे ने बयान दिया था कि हमारे लिए सभी पर्याय खुले हैं। उसके बावजूद मैंने उन्हें फोन किया था, लेकिन उन्होंने हमारा फोन रिसीव नहीं किया था। साथ ही डेप्यूटी CM देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि शिवसेना ने हमारे साथ बेईमानी की है। शिवसेना BJP युति के तहत हमने शिवसेना के खिलाफ बागी उम्मीदवारों को वापस ले लिया, लेकिन हमारे उम्मीदवारों को हरा दिया गया। राज्य के लोगों ने युति को मतदान दिया, लेकिन उन्होंने Congress और राष्ट्रवादी Congress पार्टी के साथ गठबंधन में सरकार बनाई। साथ ही कहा कि शिवसेना ने शिवसेना प्रमुख बाला साहब ठाकरे के विचारों के खिलाफ भूमिका को अपनाया। इस तरह की भूमिका अख्तियार करने वाली शिवसेना के पास अब कुछ विधायक ही बचे हुए हैं। साथ ही उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि हमारे साथ असली शिवसेना है जो बाला साहब ठाकरे के विचारों में विश्वास करती है। इस दौरान देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि सत्ता एक चुंबक की तरह होती है, ये लोगों को एकजुट रखती है, लेकिन नौ मंत्रियों के साथ 50 विधायक सरकार छोड़कर तत्कालीन विपक्ष में शामिल हो गए। उन्हें एहसास हुआ कि अगले चुनाव में हम कहीं नहीं दिखाई देंगे। ये ध्यान में आने के बाद असली शिवसेना के साथ सरकार बनी है। और साथ ही इस दौरान फडणवीस ने कहा कि जो जनमत की चोरी हुई थी वो अब वापस आ गई है। हमने सत्ता का गढ़ जीत लिया है, लेकिन सत्ता साध्य नहीं, साधना है। हम सत्ता को सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन के एक साधन के रूप में देखते हैं। BJP सत्ता की भूखी नहीं है, ये सत्ता के लिए किया गया बदलाव नहीं है। महाराष्ट्र विकास में पिछड़ गया था, अब उसे पहले स्थान पर लाना है। आपको बता दें, इस तरीके की तमाम बातें जो है वो उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के द्वारा कही गई। साथ ही जो शिवसेना है और उद्धव ठाकरे हैं उन पर भी निशाना साधते हुए ये बातें कही गई। और जो शिंदे गुट है और उसके साथ जो 40 विधायक इस वक्त BJP गठबंधन के साथ है उनको असली शिवसेना करार दिया है। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि शिवसेना के तमाम जो मंत्री इस वक्त उनके साथ मौजूद हैं, विधायक मौजूद हैं और इसी के साथ ही खुद उद्धव ठाकरे, ये सब जो है वो बाला साहब ठाकरे के विचारों के खिलाफ चलते हैं, जिसकी वजह से जनता ने भी पूरी तरीके से उन्हें नकार दिया। आपको बता दें, देखने को मिला था कि 2019 विधानसभा चुनाव के दौरान देखने को था कि शिवसेना और BJP ने गठबंधन के साथ चुनाव लड़ा था और साथ ही देवेंद्र फडणवीस को एक बार फिर से मुख्यमंत्री के तौर पर उनका चेहरा सामने था और लोगों ने इसी विश्वास के साथ उन्हें वोट दिया था कि इस बार महाराष्ट्र में BJP के साथ शिवसेना की सरकार बनेगी और देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री होंगे। लेकिन चुनाव के परिणाम आए, इसमें जीत हासिल हुई शिवसेना और BJP गठबंधन को। इसके बाद उद्धव ठाकरे का जो रुख है वो बदल गया और उन्होंने BJP के साथ गठबंधन तोड़ के maha vikas aghadi सरकार का जन्म दिया, जिसमें कि Congress, एनसीपी और शिवसेना का गठबंधन रहा। जिसके बाद देखने को मिला कि ढाई साल बाद इस सरकार के गिरने के जो संशय है वो बनने लगे और Eknath Shinde अपने 40 विधायकों के साथ बगावत कर दी, जिसके बाद उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा दे दिया। और अब राज्य की बात करें तो वहां पर BJP और शिवसेना यानी कि उद्धव गुट की नहीं बल्कि शिंदे गुट की शिवसेना के साथ वहां पर सरकार है और Eknath Shinde वहां के CM है। इसी तरीके से देखने को मिल रहा है कि जो है एनसीपी के जो नेता हैं sharad pawar और इसी के साथ ही Sanjay Raut, ये बार-बार कहते हुए नजर आ रहे हैं कि जनता जो है वो शिंदे गुट को और इसी के साथ ही BJP को नहीं अपनाएगी आने वाले चुनाव में, बल्कि उद्धव ठाकरे गुट की जो शिवसेना है उनको अपनाएगी। लेकिन जिस तरीके से जो कार्यक्रम के दौरान भारी जनसंख्या देखने को मिल रही है, जो लोगों के द्वारा समर्थन दिख रहा है तमाम पार्षदों के द्वारा, सांसदों के द्वारा और इसी के साथ ही आम जन के द्वारा, तो ये दिखाता है कि जो लोग हैं वो Eknath Shinde और इसी के साथ ही देवेंद्र फडणवीस की जोड़ी को खूब भा रहे हैं और आने वाले चुनाव में जो जीत है वो भी इन्हीं की दिखाई देगी, इन्हीं जोड़ी की दिखाई देगी। आपको बता दें जिस तरीके से देवेंद्र फडणवीस ने कल अपने संबोधन के दौरान भी कहा कि हम इस वक्त रियल शिवसेना के साथ हैं, यानी कि जो Eknath Shinde गुट का जो विधायक है वही असली शिवसेना है। और ये बातें देखने को भी मिली थी जब Eknath Shinde ने पार्टी छोड़ी थी, उद्धव ठाकरे का साथ छोड़ा था और अपने 40 विधायकों के साथ वो गुवाहाटी गए थे, तब भी उन्होंने यही कहा था कि वो असली शिव सैनिक है क्योंकि वो बाला साहब ठाकरे के विचारधाराओं पर चलने वाले हैं और इसी के द्वारा ही महाराष्ट्र का विकास करेंगे। और ये बात कल देवेंद्र फडणवीस के द्वारा भी बोली गई कि वही असली शिवसेना है। आपको बता दें दरअसल ये लड़ाई अब सुप्रीम कोर्ट और इसी के साथ ही इलेक्शन कमीशन तक भी पहुंच गई है कि आखिर असली शिवसेना कौन है। आपको बता दें कि इस वक्त शिंदे गुट के पास 40 विधायकों का समर्थन प्राप्त है और इसी के साथ ही उनके पास भारी संख्या में और भी पार्षद धीरे-धीरे पार्टी से निकल करके यानी कि उद्धव गुट से बगावत करके Eknath Shinde को अपना समर्थन दे रहे हैं। और इसकी वजह से उन्होंने बुधवार को इलेक्शन कमीशन को एक लेटर लिखा जिसमें उन्होंने अनुरोध किया है कि शिवसेना पार्टी और इसी के साथ ही चुनाव चिन्ह धनुष बाण जो है वो Eknath Shinde के पार्टी को दिया जाए, बल्कि उद्धव ठाकरे को ना दिया जाए। और इसी के साथ ही उद्धव ठाकरे की बात करें तो उन्होंने भी एक लेटर लिखा था इलेक्शन कमीशन को, जिसमें उन्होंने यह अनुरोध किया है, ये अपील की है कि किसी भी तरीके की कोई भी प्रतिक्रिया देने से पहले या फैसला लेने से पहले उद्धव गुट की भी एक बार जरूर सुनी जाए। इसी के साथ ही उद्धव गुट जो है वो सुप्रीम कोर्ट भी गया है, जिसमें उन्होंने शिवसेना पार्टी को लेकर के और इसी के साथ ही शिंदे गुट में शामिल जो विधायक हैं उनकी सदस्यता को रद्द करने के लिए एक याचिका दायर की है। तो ये जो लड़ाई है अब महाराष्ट्र की सत्ता से निकल करके इलेक्शन कमीशन और इसी के साथ ही सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंच गया है। अगर इलेक्शन कमीशन पूरी तरीके से ये फैसला सुनाता है, जिस तरीके से देखा जा रहा है, जो आंकड़े Eknath Shinde के पास हैं और जिसके बलबूते पर वो दावा कर रहे हैं कि Shiv sena और इसी के साथ ही Shiv sena का चुनाव चिन्ह उनको दिया जाए, तो कहीं ना कहीं ये जायज भी है क्योंकि उनके पास वो आंकड़ा मौजूद है जो कि uddhav thackeray के पास नहीं है। और इसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने भी फिलहाल इस पर अभी वो विचार कर रहे हैं कि आखिर uddhav गुट को लेकर के क्या फैसला लिया जाए, क्योंकि Eknath Shinde के पास वो आंकड़े हैं, उनके पास विधायकों का समर्थन है। इसी के साथ ही उन्होंने महाराष्ट्र विधानसभा में फ्लोर टेस्ट भी पास किया था, उन्हें भारी बहुमत मिला था, एक विधायकों का बहुमत उनके समर्थन में था, जहां उनके अपने सांसद थे यानी कि जो कि Shiv sena के विधायक थे उनका समर्थन था। इसी के साथ ही उनके पास निर्दलीय पार्टियों का समर्थन था और BJP के भी समर्थन में कई लोगों ने वोट दिया था। तो पूरी तरीके से एक वोटों के साथ उन्होंने फ्लोर टेस्ट पास किया था। तो ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। इसी के साथ ही जिस तरीके से देवेंद्र फडणवीस ने अपने संबोधन के दौरान uddhav thackeray पर करारा हमला बोला है, तो इससे ये बात साबित होती है कि किस कदर uddhav thackeray ने BJP को धोखा दिया था 2019 के चुनाव में, और अब जो सत्ता पलट हुआ है महाराष्ट्र में, तो ये सीधे तौर पर दिखाता है कि धोखा देने का अंजाम क्या होता है और जनता किस तरीके से इसे सिरे से खारिज करती है और जिसकी वजह से uddhav thackeray की सरकार गिर गई। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।